हेलो प्यारे बच्चों, बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास थर्ड एंड फोर्थ के सब्जेक्ट इंग्लिश के नेशनल अचीवमेंट सर्वे टेस्ट को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दिया गया है। Let's start. Read the following passage. यहाँ पर पैसेज दिया गया है, इसे पढ़िए। Saalumarada mother of trees. Saalumarada पेड़ों की माँ। Saalumarada was from Karnataka. Saalumarada Karnataka की रहने वाली थी। She got married at the age of ten. दस साल की उम्र में ही उसकी शादी हो गई। Husband Chikkaiah used to work in the fields of others. उसके हस्बैंड चिकैया दूसरे के खेतों में काम किया करते थे। She was happy even in the midst of poverty and deprivation. वह अभाव में और गरीबी में भी बहुत खुश थी। But even after twenty five years of marriage, लेकिन शादी के पच्चीस साल बाद भी she could not become a mother, वह माँ न बन सकी। एवरी डे, प्रतिदिन she kept asking God for a boon to become a mother. वह भगवान से माँ बनने का वरदान मांगती रहती थी। But it was not fulfilled, लेकिन उसकी ये इच्छा पूरी नहीं हो सकी। Then she planted banyan plants. तब उसने बरगद के पेड़ लगाए। She took care of the plants like her own children. उसने उन पेड़ों की देखभाल अपने बच्चों की तरह की। प्रोवाइडेड वाटर ऑन टाइम, समय पर पानी लगाया। एंड सेव्ड फ्रॉम एनिमल्स, और उन्हें जानवरों से बचाया। टेन द फर्स्ट ईयर, प्रथम वर्ष में यानी कि पहले साल में दस। ट्वेंटी द नेक्स्ट ईयर, उसके अगले वर्ष में बीस पेड़ लगाए, दस, और इस प्रकार Saalumarada planted four hundred banyan trees. Saalumarada ने चार सौ बरगद के पेड़ लगाए। Saalumarada means row of trees. Saalumarada का अर्थ होता है पेड़ों की पंक्तियाँ। She did the work according to her name. उसने अपने नाम के अनुसार ही कार्य किया। She also received many awards for her work. उसे अपने कार्य के लिए बहुत से अवार्ड भी मिले। Now select the correct option to answer the questions. Questions के आंसर देने के लिए सही ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। Question is Saalumarada was a resident of. Saalumarada कहाँ की रहने वाली थी? असम, कर्नाटक, केरल, गुजरात। तो करेक्ट ऑप्शन है Karnataka. Next question is she was in the midst of poverty and deprivation. वह गरीबी और अभाव में भी क्या थी? हैप्पी, सैड, डिसअपॉइंटेड। तो बच्चों इसका जो ऑप्शन है A and C, it means दोनों सही है बिकॉज दोनों में हैप्पी है, तो बच्चों वह खुश थी। Next is every day she asked God for a boon to become. वह प्रतिदिन भगवान से किस चीज़ के लिए वरदान मांगती थी? रिच होने के लिए, फेमस होने के लिए, ग्रैंड मदर होने के लिए या फिर मदर। तो बच्चों इसका डी जो ऑप्शन है वो करेक्ट है, वह माँ बनने के लिए भगवान से वरदान मांगती थी।
Next question is Saalumarada planted banyan plants. उसने, इट मीन्स सालूमरदा ने कितने बरगद के पेड़ लगाए? 10, 20, 100, 400. Correct option is D, 400. Next is Saalumarada means. Saalumarada का अर्थ क्या होता है? Sal tree, row of trees, group of trees, tree planter. इसका बच्चों बी जो ऑप्शन है वो सही है, row of trees. It means पेड़ों की पंक्तियां। Now read the story given below. नीचे दी गई स्टोरी को पढ़िए and answer the question 6 to 10 और 6 से जो 10 तक क्वेश्चंस दिए गए हैं उनके आंसर दीजिए। टाइटल है इंक थंब, इंक का अंगूठा। इट इज सैटरडे, शनिवार का दिन है। Parent teacher association meeting is going on in the school. School में अभिभावक शिक्षक संघ की मीटिंग चल रही है। Gudiya's mother comes to the meeting. Gudiya की माँ मीटिंग में आती है। For a thumb tack as usual, और हर बार की तरह अंगूठा लगाने वाला मांगती है। देन मैडम सेज, और तब मैडम कहती है, Gudiya you did not teach mother to write the name. तुमने अपनी मदर को नाम लिखना नहीं सिखाया। Gudiya had no answer. Gudiya के पास कोई जवाब नहीं था। मदर यस ओके, हाँ ठीक है। Now Gudiya would teach her mother to write her name every day. आज से गुड़िया अपनी मदर को उनका नाम लिखना प्रतिदिन सिखाएगी। नेक्स्ट मंथ मीटिंग अराइव। अब अगले महीने की मीटिंग आ गई। Gudiya waited for her mother to come. Gudiya अपनी माँ के आने का इंतजार कर रही थी। Mother came to the meeting. उसकी मदर मीटिंग में आई। टुडे आज her mother wrote her name Rajesh slowly in the register. उसकी मदर ने रजिस्टर में धीरे धीरे अपना नाम राजेश लिखा। मैडम, मैडम ने कहा, wow you did amazing job Gudiya. Gudiya तुमने बहुत अच्छा काम किया। Taught your mother to write her name. अपनी मदर को उनका नाम लिखना सिखाकर। There was no ink in mother's thumb today. आज उसकी माँ के अंगूठे में कोई इंक लगी हुई नहीं थी। इंक कहते हैं स्याही को। Now the mother did not even have to rub her thumb till late night. अब उसकी मदर को अपने अंगूठे को देर रात तक साफ करना नहीं पड़ा। Now question is comes before Saturday. शनिवार से पहले कौन सा दिन आता है? Sunday, Monday, Friday, Wednesday. तो बच्चों करेक्ट ऑप्शन है फ्राइडे। फ्राइडे कहते हैं शुक्रवार को। Next question is Gudiya's mother comes to attend the. Gudiya की मदर क्या अटेंड करने के लिए आती है? Party, marriage, meeting, shopping. तो बच्चों सी ऑप्शन करेक्ट है। इट मीन्स वह मीटिंग में आती है।
Next question is amazing means. Amazing का क्या अर्थ होता है? फेमस, मॉडल, मिरेकल, केयर। तो बच्चों इसका सी ऑप्शन सही है। Next is Gudiya's mother's name is. Gudiya की मदर का नाम है लिमिट, कैटरपिलर, राजेश, सुमन। तो बच्चों correct option is Rajesh. Rajesh जो है वो गुड़िया की मदर का नाम है। Gudiya's mother's thumb was not inked today because. Gudiya की मदर के अंगूठे में आज इंक नहीं लगी थी क्योंकि she did not come to the meeting, वह मीटिंग में नहीं आई। There was no ink painter in the school, या फिर स्कूल में स्याही लगाने वाला नहीं था। Mother went back early from the meeting, या फिर उसकी माँ मीटिंग से जल्दी वापस चली गई थी। या फिर mother has learn to write her name, उसकी माँ ने अपना नाम लिखना सीख लिया था। तो बच्चों इसका डी ऑप्शन जो है ये सही है। Now look at the given picture, दी गई पिक्चर को देखिए एंड आंसर द क्वेश्चंस, और क्वेश्चंस के आंसर दीजिए। Students what is this? This is dholak, this is a slap, dholak, tabla, guitar. तो बच्चों क्या है पिक्चर में? दिस इज ढोलक। तो इसका बी ऑप्शन सही है। इट इज एन, ये क्या है बच्चों? इंस्ट्रूमेंट है, इलेक्ट्रिसिटी है, किचन है या राइटिंग है? सो बच्चों आंसर इज इंस्ट्रूमेंट, ये एक इंस्ट्रूमेंट कहते हैं यंत्र को। नेक्स्ट इज दिस यंत्र इज ऑफ कलर. बच्चों ये जो यंत्र है वो किस कलर का है? Grey, black and white, white, black. Correct option is B, black and white, काला और सफ़ेद। Next is the colour of black and white is, काला और सफ़ेद रंग किसका होता है? Zebra crossing, black board chalk, cheetah, snow leopard, all of the above. तो बच्चों ब्लैक और जो वाइट रंग होता है वो इन सभी का होता है। इट मीन्स डी ऑप्शन सही है। Next is the word similar to this यंत्र इज. बच्चों इस यंत्र से सिमिलर वर्ड कौन सा है? सितार, गुल्लक, पॉट, टोन। तो बच्चों करेक्ट ऑप्शन है बी, गुल्लक। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.